हे एवरीवन, मैं कल्पना अपने चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो चलिए देखते हैं आज का टॉपिक। तो देखिए, हम लोगों ने आर्टिकल, संविधान के आर्टिकल एक से स्टार्ट किया था। तो देखिए एक से चार तक आपको देखने को मिलेंगे संघ और उसके राज्य क्षेत्र। इसके बाद आप जब देखेंगे पाँच से ग्यारह तो आपको देखने को मिलेगी नागरिकता, भारतीय नागरिकता। इसके अलावा जब आप बारह से पैंतीस तक देखेंगे तो आपको मिलेंगे मूल कर्तव्य यानी फंडामेंटल राइट्स। इसके अलावा देखिए छत्तीस से इक्यावन तक जब हम लोग देखते हैं तो हमको मिलते हैं डीपीएसपी, है ना। डीपीएसपी राज्य के नीति निर्देशक तत्व, यानी राज्य को कुछ कर्तव्य होते हैं जो राज्य को निभाने चाहिए, लेकिन उसके लिए हम न्यायालय नहीं जा सकते हैं। अब इसी में इक्यावन के ए में, 51 ए आर्टिकल में मूल कर्तव्य जुड़े हुए हैं। मूल कर्तव्य नागरिकों के कर्तव्य होते हैं, है ना। देखिए Fundamental duties को बोलते हैं। चलिए इसको आगे देखिएगा, इसमें क्या क्या चीजें दी हुई हैं। मूल कर्तव्यों के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बिंदु दिए हुए हैं, बिंदु देख लीजिए। यह नागरिकों के मूल कर्तव्य होते हैं, यानी एक पर्सनल व्यक्ति के मूल कर्तव्य है कि आपको करने चाहिए, लेकिन अगर आप नहीं करते हैं तो फिर क्या है, अगर आप नहीं करते हैं तो उसके लिए आप न्यायालय, आपको कोई भी न्यायालय नहीं ले जा सकता। जैसे आप लोग देखिए घर में रहते हैं आप लोग, माँ बाप ने आप अपना कर्तव्य निभा दिया, आपको पढ़ा लिखा दिया, बड़ा कर दिया, आपको जो है खाना पीना कपड़ा मकान हर चीज़ से समृद्ध कर रखा है, है ना। इसका जब आप नौकरी वोकरी करने लगते हैं तो उसके बाद क्या हुआ, आप, आप जॉब वॉब करने लगे, ठीक है। अब आपने क्या किया कि आप अपना कर्तव्य भूल गए, यानी आपने माँ बाप की सेवा को नहीं देखा, या फिर ये नहीं देखा कि माँ बाप की क्या ज़रूरतें हैं, या फिर आपने ये नहीं देखा कि माँ बाप को हमें कितना टाइम देना चाहिए, कि क्या करना चाहिए, कि फैमिली के साथ कितना टाइम डिपेंड करना चाहिए। तो वहाँ क्या है, आपने अपने कर्तव्यों को नहीं देखा। जैसे माँ बाप ने तो अपने कर्तव्य पूरे कर दिए, वो तो चला चला गया आपके एक हिसाब से डीपीएसपी में, जो राज्य के कर्तव्य थे। लेकिन अब बात आती है बच्चों के कर्तव्य, है ना। तो अगर आपने अपने कर्तव्य नहीं निभाए तो उधर क्या रहेगा, मान लीजिए आपने अपने माँ बाप की सेवा नहीं की, तो क्या उसके लिए कुछ आप पे कोई कर सकता है क्या? क्या उसके लिए कोई आपको कोर्ट में जा सकता है क्या? नहीं जा सकता है ना। तो इसी प्रकार से आपके जो है फंडामेंटल ड्यूटी, मौलिक कर्तव्य। मौलिक कर्तव्य देखिए हम नागरिकों के हैं, यह नागरिकों के मूल कर्तव्य हैं, जबकि नीति निर्देशक तत्व राज्य के कर्तव्य हैं। राज्य ने अपने कर्तव्य निभा दिए, तो एक एक करके हमें अपने कर्तव्य निभाने चाहिए। अब देखिए, अब देखिए इधर से इनको संविधान के भाग फोर ए में डाला गया है और अनुच्छेद है इनका 51 का ये। क्यों? क्योंकि ये मूल संविधान में नहीं थे, बल्कि इनको बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा जोड़ा गया है। क्या किया गया है? मूल संविधान में नहीं थे, पूछा जाता है इनमें से कौन सा ये ऑप्शन मूल संविधान में नहीं मिलता है, तो उसमें ऑप्शन आपके दिए हुए रहते हैं, नागरिकता दे देगा, फंडामेंटल राइट्स दे देगा, डीपीएसपी दे देगा, फिर आपको फंडा, फंडामेंटल ड्यूटी देगा, यानी मूल कर्तव्य। तो मूल कर्तव्य जो है हमारे मौलिक संविधान में नहीं थे, बल्कि इनमें संशोधन किया गया बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। उसमें देखा गया कि कुछ हमें कर्तव्य नागरिकों को देने चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर नागरिक वो कर्तव्य पूरे नहीं करते हैं तो उनको कोर्ट में खड़ा कर दिया जाए। ऐसे तो अभी हम लोग देखेंगे ना मूल कर्तव्य, तो वो जाता हर रोज आप कोर्ट में खड़े, हर रोज आप सुप्रीम कोर्ट में खड़े, हर रोज आप पर केस कर दिया है ना। तो क्या रखा कि इसको मूल कर्तव्य में रख दिया गया और इसको न्याय न्याय योग्य नहीं बनाया गया। देखिए इनको संविधान के भाग 4A में रखा गया है, अनुच्छेद 51 ए में जगह इनको दी गई है। यह कर्तव्य मूल संविधान में नहीं नहीं थे, इनको बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा जोड़ा गया। इस चीज को याद रखिएगा। यह हमने यह हमने जो है रूस के संविधान से लिए हैं। हमने जब रूस का संविधान पढ़ा तो हमको लगा कि हाँ भाई मूल कर्तव्य जो है हमें कुछ कर्तव्य किसको देने चाहिए, नागरिकों को देने चाहिए। तो वो यह चीज हमने रूस के संविधान से ले ली। मूल कर्तव्यों को जब 1976 में जोड़ा गया जोड़ा गया उस समय पर कांग्रेस पार्टी थी, कांग्रेस पार्टी इंदिरा गांधी थी, और स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश आई। उन समिति स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के आधार पर हमने मूल कर्तव्यों को जोड़ा, और जब ये जोड़े गए कुल टोटल 10 मूल कर्तव्य, जो स्वर्ण सिंह समिति थी इसने ओनली 8 मूल कर्तव्यों की सिफारिश की थी। कितने? 8। लेकिन जब जोड़े गए संविधान संशोधन के द्वारा तब टोटल 10 थे। लेकिन आज की डेट में अगर आप वर्तमान में बात करें तो पूरे मूल कर्तव्य आपके टोटल 11 हैं। वर्तमान में हमारे पास कुल 11 मूल कर्तव्य हैं, जबकि 1976 में जब इसको जोड़ा गया तो 10 थे। और अगर आपसे बात करें कि स्वर्ण सिंह समिति ने कितने मूल कर्तव्यों की सिफारिश की थी तो आप 10 मत लिखिएगा, क्योंकि अधिकतर ऐसा है, होता है कि जैसे जब उसे मौलिक तौर पर जोड़ा गया तो 10 जोड़े गए तो आपको लगेगा कि हाँ भाई 10 ही स्वर्ण सिंह समिति ने सिफारिश की होगी। नहीं, स्वर्ण सिंह समिति ने ओनली 8 मूल कर्तव्यों की सिफारिश की थी। देखिएगा इसको, ग्यारहवां जो आपका मूल कर्तव्य कब जोड़ा गया, तो ग्यारहवां मूल कर्तव्य छियासीवें संविधान संशोधन 2002 को जोड़ा गया। और ये आपका एक ऐसा संविधान संशोधन हुआ था और एक ऐसा मतलब जोड़ा गया था कि मौलिक अधिकार में भी जोड़ा गया था, डीपीएसपी में भी जोड़ा गया था, फिर जाके फंडामेंटल ड्यूटी में भी जोड़ा गया था। क्या जोड़ा गया था? 6 से 14 साल के बच्चों के लिए शिक्षा, नॉर्मल है, छह से चौदह साल के बच्चों के लिए शिक्षा जोड़ी गई थी। और आगे देखिएगा, जब इसको पढ़ेंगे आगे देख लेंगे। देखिए आगे, मूल कर्तव्य इंदिरा गांधी के कार्यकाल में जोड़े गए थे। मूल कर्तव्य भी निदेशक तत्वों की तरह हैं जो गैर न्यायोचित हैं, यानी इनका हनन होने पर आप न्यायालय नहीं जा सकते। यह केवल नागरिकों के कर्तव्य है, ना कि विदेशियों के। कोई विदेशी आता है, अब आपसे आप उससे बोले कि भाई तुम्हें ना अपने बच्चों को छह से चौदह साल की शिक्षा भारत में देनी, तो क्या वो देगा बताइए? क्या ये उचित है चीज? नहीं है ना। तो ये सिर्फ हम नागरिकों के लिए कर्तव्य है, ना कि विदेशियों के लिए। चलिए देखिए आगे, हमारे ग्यारह मूल कर्तव्य क्या क्या दिए हुए हैं, देखिए मैंने एक एक करके इधर पे दिए हुए हैं। इसको देखिए, संविधान का पालन करना। अगर कोई इंसान संविधान का पालन नहीं नहीं करता है, जैसे संविधान का पालन करना, देखिए एक पढ़ा लिखा व्यक्ति होगा है ना, तो उसको तो समझ में आएगा कि हमें संविधान का पालन करना है कि किस प्रकार के किस कैसी चीज़ें चल रही हैं। लेकिन अगर एक गांव देहात का और पढ़ा लिखा व्यक्ति नहीं है तो उसको संविधान की क्या समझ होगी? नहीं होगी ना। तो क्या इत, इतना सारा जो भी एरिया पढ़ा लिखा नहीं है भारत में, तो क्या सारे एरिया को हम या सारे लोगों को हम क्या करेंगे, कोर्ट में खड़ा कर देंगे क्या? उनको तो समझ में नहीं पड़ेगा कि ये हो क्या रहा है, वो तो जानते ही नहीं कि हमारे कर्तव्य क्या है, उनको तो समझ में ही नहीं आएगा हमारे फंडामेंटल राइट्स क्या हैं। संविधान का पालन करें तो देखिए हमारा एक कर्तव्य है कि हमें संविधान का पालन करना चाहिए, उसका सम्मान करना चाहिए, उसमें जो आदर्श दिए हुए हैं, उसमें जो चीज़ें लिखी हुई हैं, उनको एक तरीके से हमें समझना चाहिए और उनका सम्मान करना चाहिए। और संस्था, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करें। जो जैसे मान लीजिए संस्था संस्था जैसे इसरो है, है ना, इसरो, तो क्या उसका हमें आदर नहीं करना चाहिए? उसको भी समझना चाहिए, उसको भी थोड़ा पढ़ना लिखना चाहिए और उसका भी सम्मान करना चाहिए। राष्ट्रध्वज है ना, राष्ट्रीय झंडे का हमें आदर करना चाहिए, राष्ट्रगान जब हमको सुनाई देता है तो उसका आदर करना चाहिए। अगर आप ये सब चीज़ें नहीं करते हैं तो इसके लिए देखिए आप देखें कि छब्बीस जनवरी और पंद्रह अगस्त का जब कार्यक्रम होता है तो इसके बाद आप देखेंगे कि झंडे जो हैं ऐसे नीचे डले हुए आपको मिलेंगे, क्योंकि पंद्रह अगस्त के दिन बच्चों को एक एक रुपए में झंडे दिला दिए जाते हैं, वो खेलते रहते हैं स्कूलों में, ठीक है, और उसके बाद वो झंडे फेंक दिए जाते हैं, ऐसे ही नालियों में डले रहते हैं। अधिकतर ये चीज़ें अपने आपको देखने को मिलेंगी। राष्ट्रगान का कुछ, राष्ट्रगान आपको जब सुनाई देगा तो हर इंसान तो वैसे ए, मतलब स्टैंड तो हो नहीं जाता है, यानी हर इंसान तो आपको एक सीधी तरीके से खड़ा हुआ मिलेगा नहीं, जो कि जो अपने कार्य कर रहे हैं लोग वह करते रहेंगे। बस जिसको समझ है, जो पढ़ा लिखा व्यक्ति है, जिसको पता है कि ये सब चीज़ें आदर सम्मान वाली हैं, तो वो इंसान कर देता है, लेकिन हर इंसान नहीं करता। तो जब हर इंसान नहीं करता है आदर सम्मान, तो क्या उसके लिए हम कोर्ट जा सकते हैं? नहीं जाएंगे। मतलब सीधी सी बात है कि हमारा कर्तव्य है कि हम करें, और अगर हम ना करें, हम निहायत ही बदतमीज हैं, तो उसके लिए कोई उपाय नहीं है, है ना। उसके लिए आपको सिर्फ समझाया जा सकता है, आपका माइंड सेट किया जा सकता है। चलिए आगे देखिए, दूसरा नंबर जो आपका कर्तव्य आपको मिलता है, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में संजो रखें और उनका पालन करें। देखिए स्वतंत्रता जो हमें जिस प्रकार से मिली है, आपने हिस्ट्री पढ़ी होगी, वो बहुत मुश्किलों से मिली, कई लोगों की लाशों से गुजरना पड़ा, बहुत लोगों ने, बहुत लोग शहीद हुए, और उन्नीस सौ सैंतालीस में जो बंटवारा हुआ उसमें बहुत सारे लोग मारे गए, वो भी बेवजह। धर्म के नाम पर आंदोलन हुए, जातियों के नाम पर आंदोलन हुए।
है ना, बहुत सारे आंदोलन हुए। तो वो जो राष्ट्रीय आंदोलन बहुत सारे हुए और बहुत सारे लोगों ने अपना नाम इसमें दिया है, उन लोगों का हमें सम्मान करना चाहिए। उनके आदर्श जो रहे हैं, हमें देखना चाहिए कि उन लोगों ने कितनी हद तक हमारे देश के लिए लड़ाइयाँ लड़ी हैं। वो चीज़ें हमें अपने हृदय में रखनी चाहिए, उनका सम्मान करती हुए और उनका पालन भी करना चाहिए। अगर हमें कोई अच्छी चीज़ लगती है कि भाई ये जो मान लीजिए गा, गांधी जी हैं, गांधी जी की बहुत सारी चीज़ें ऐसी रही हैं जो हमें प्रेरित, गांधी जी तो लगभग पूरी ऐसी चीज़ें रही हैं जो हमें प्रेरित करती हैं, तो उन चीज़ों का हम अपने जीवन में भी तो पालन कर सकते हैं ताकि हमारा जीवन भी अच्छा कटे। तो इस तरीके से बताया गया इसमें कि जो हमारा स्वतंत्रता संग्राम उस समय पर हुआ, जो राष्ट्रीय आंदोलन चले, तो वो जो आंदोलन आंदोलन चले उनकी उच्च आदर्शों को हमें अपने मन में, दिलो दिमाग में रखना चाहिए और उनका पालन करना चाहिए। अब देखिए तीसरा क्या बताया गया कि भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा और उसको बनाए रखना हमें चाहिए। भारत की संप्रभुता, एकता, अखंडता, एकता अखंडता, देखिए संप्रभुता का क्या मतलब है, भाईचारे में हमें रहना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हिंदू मुस्लिम मतलब धर्म के नाम पर हम लोग लड़ाई कर रहे हैं, ऊंच नीच के नाम पर हम लोग लड़ाई कर रहे हैं, छुआछूत के नाम पर हम लोग लड़ाई कर रहे हैं, एकता के नाम पर हम लोग बहुत ज़्यादा लड़ाई करने में लगे हुए हैं, यानी जो है हम देश के अंदर ही बहुत तरीके से युद्ध मचाए हुए हैं। तो ये चीज़ हमें नहीं करना चाहिए। तो भारत की संप्रभुता, एकता, अखंडता, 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 अखंड भारत है, इसको खंड में नहीं तोड़ना है। यानी क्या होता है कभी कभार कि जैसे जम्मू कश्मीर है, जम्मू कश्मीर का मुद्दा क्या चलता था, उन्हें अपना अलग देश चाहिए, ना उन्हें पाकिस्तान जाना है ना हिंदुस्तान, अपना अलग देश चाहिए। और हमारा भारत क्या है, हमारा भारत एक अखंड भारत है, ना तो इससे आपका जो है साउथ अलग होना चाहिए, ना नॉर्थ, ना ईस्ट, ईस्ट ना वेस्ट, ना नॉर्थ, ना साउथ, किसी प्रकार से कोई भी राज्य अलग नहीं होना चाहिए। पंजाब में लोग कभी कभार कहने लगते कि हमें अपना अलग, हमें अपना अलग देश बनाना है, तो देश की हमें अखंडता बनाए रखना है, है ना, अखंड, अखंडता हमें पूरी तरीके से बनाए रखना है, हमें देश को खंड नहीं होने देना है। चलिए इसको देखिए चौथे नंबर को, देश की रक्षा करें और आह्वान किए गए राष्ट्र की सेवा करें। राष्ट्र की सेवा, राष्ट्र के साथ गद्दारी ना करें भाई, ठीक है, देश की रक्षा करनी चाहिए। कहीं आपको दिखता है कि भाई किसी की हेल्प करनी चाहिए या कुछ चीज़ें आपको लगती हैं कि राष्ट्र हित में नहीं है, तो उस तरीके से हमें क्या करना होगा कि हम देश के नागरिक हैं, हम आगे देखिए नंबर पाँच नंबर देखिए, भारत के सभी लोगों में समरसता और समान पुरातत्व की भावना का निर्माण करें, सभी का बराबर सम्मान करें। धर्म, भाषा या प्रदेश या वर्ग या जाति या जन्म स्थान के आधार पर हमें किसी प्रकार से भेदभाव नहीं करना चाहिए। तो ये चीज़ तो अगर आप करते हैं तो अनुच्छेद पंद्रह के तहत इस चीज़ का तो आपके मौलिक अधिकार का भी हनन हो जाएगा। ऐसी प्रथाओं का त्याग करें जो स्त्रियों के सम्मान सम्मान के विरुद्ध, जैसे आपकी सती प्रथा चली आ रही थी, तो ऐसी कुछ प्रथाएं होती हैं जो अगर सम्मान को, स्त्रियों के सम्मान को ठेस पहुंचाती हैं तो उनको त्याग करना जरूरी हो जाता है। चलिए देखिए आगे, छह नंबर देखिए, हमारी हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझें और उसका परिरक्षण करें। तो देखिए, संस्कृति जो हमारे देश की चली आ रही है, विभिन्न प्रकार की संस्कृतियां हैं, विभिन्न प्रकार के धर्म हैं और अपने अपने धर्म के अनुसार सबकी अपनी अपनी संस्कृतियां हैं, तो उन संस्कृतियों को धर्म के अनुसार मानें, जिसका जो धर्म है उसको अपने धर्म के अनुसार जीने दें। इस तरीके की चीज़ें देखने को मिलती हैं। चलिए देखिए आगे सात नंबर पर देखिए क्या दिया हुआ है, प्राकृतिक पर्यावरण की जिसके अंतर्गत जिसके अंतर्गत पता नहीं क्या लिखा हुआ है, नदी वन्य जीव रक्षा करें और उसका संवर्धन करें तथा प्राणी मात्र के प्रति दया भावना दिखाएं। तो यह बात तो आपकी डीपीएसपी में भी बोली गई है, डीपीएसपी डीपीएसपी में बोली गई है, इसका मतलब राज्य का भी कर्तव्य है और फिर हर एक भारतीय नागरिक का भी कर्तव्य इसमें रखा गया है, है ना। तो प्राकृतिक पर्यावरण की हमें क्या करना है, नदी वन्य जीव की रक्षा करें। अब इसके अंतर्गत क्या आ जाएगा, जैसे नदियों को गंदा किया जाता है, वन्य जीव, जैसे अभी एक आपको साउथ का मामला देखने को मिला था, एक हथनी को बम खिला दिया था, यानी एक पटाखा खिला दिया था, तो उसमें क्या था, वो पटाखा अंदर उसके पेट में जाके फूटा था। तो क्या है, वन्य जीवों की हमें रक्षा करना है। जैसे क्या है कि शेर अभी बाहर से मंगवाए गए विदेश देशों से, क्यों? क्योंकि हमें देखना है कि कौन सा जानवर हमारे देश में है, कौन सा जानवर नहीं है, उनका संवर्धन करें और प्राणी मात्र के प्रति दया भावना दिखाएं। ऐसे नहीं है रास्ते में आपने देखा होगा कुत्तों को लोग बाग लात मार के निकल जाते हैं, तो उस चीज को इसमें बताया गया है कि आपका कर्तव्य है कि प्राणियों के प्रति दया भावना दिखाएं, वन्य जीवों की रक्षा करें और नदियों को साफ सुरक्षित रखें। देखिए आगे आठ नंबर पर क्या दिखा हुआ है, दिया हुआ है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद और ज्ञान अर्जन तथा सुधार की भावना का विकास करें। यानी क्या है, डेवलपमेंट करें खुद में, मानववाद, मानववाद वैज्ञानिक दृष्टिकोण बढ़ाएं अपना, है ना, ज्ञान अर्जन करें, पढ़ाई लिखाई करें और सुधार की भावना का विकास करें, सुधार करें। ऐसा नहीं है रूढ़िवादी सोच रखे कि भाई एक गांव का व्यक्ति है वो सिर्फ वहीं तक रहेगा कि नहीं मैं तो यहीं खुश हूँ, नहीं, आप जितना विकास कर सकते हैं उतना विकास करें, जितना आगे जा सकते हैं उतना आगे जाएं। चलिए देखिए आगे नौ नंबर पर देखिए, सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करें और हिंसा से दूर रहें। आप लोगों ने देखा होगा मोहल्ले में किस तरीके की लड़ाई होती है, और पूरा मोहल्ले में आप लोगों ने क्या देखा होगा कि एक मान लीजिए एक ये घर है, एक ये घर है, अब बीच का जो रास्ता है ये तो ना भाई इसका है ना भाई इसका है, मतलब छोटा सा हिस्सा है। देखिए इस चीज को, अभी बीच वाला हिस्सा है इसमें कोई झाड़ू नहीं लगाएगा लोग भाग, फिर क्या है मोहल्ले में होगी लड़ाई भयानक तरीके की। तो इस तरीके की चीजें हमारे इंडिया में देखने को मिलती हैं। तो वो बता रखा है कि सार्वजनिक संपत्ति, ठीक है ना, आप लोग इतना हिस्सा कर लीजिए, इस साइड ये झाड़ू लगा लेगा सड़क पे, इस साइड ही आराम से सुरक्षा रहेगी और क्या रहेगी, साफ सफाई रहेगी, बीमारियां नहीं फैलेंगी। तो इसमें बताया गया है कि सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करें, यानी जो सार्वजनिक संपत्ति है या आप इसको बोल सकते हैं जो ना तो आपकी है ना हमारी है, उसकी हमें सुरक्षा करनी चाहिए। और लोग बाग क्या करते हैं कि उसकी सुरक्षा नहीं करते हैं, बल्कि इस तरीके से निकाल देते हैं कि भाई हमें क्या करना है, कौन सा हमारी संपत्ति है, यही चीजें रहती हैं। और ज्यादा से ज्यादा लोग बाग क्या करेंगे, लड़ लो, है ना, लड़ाई करने के लिए बैठ जाएंगे, तो हिंसा से दूर रहें। हालांकि ऐसा भारत में क्या है कि लोग बाग बहुत तत्पर रहते हैं लड़ने के लिए, बहुत ज़्यादा तत्पर रहते हैं, कभी कोई झुकना नहीं चाहता, कभी कोई अपनी बात से पीछे नहीं हटेगा, कभी कोई जो है सुलह नहीं करेगा एक दूसरे में, इंसान लड़ने को बिल्कुल तत्पर रहता है। तो इसमें बताया गया कि हिंसा से दूर रहें। क्या बताया गया है? हिंसा से दूर रहें। यही बात गांधी जी ने हमेशा बोली है कि हिंसा से दूर रहें। लेकिन एक बात और है, अगर आप हिंसा से दूर रहेंगे तो लोग बागों को क्या लगता है, सामने वाले को लगेगा कि भाई ये पर्सन तो दब गया। तो भाई दबना नहीं है, ना ही आपको बहुत ज़्यादा हिंसा करनी है, लेकिन एक वो सामंजस्य बिठाने की कोशिश करनी है ज़्यादा से ज़्यादा। चलिए देखिए आगे, व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करें। यानी सीधी सी बात है, कामकाज करें और अपना आगे आगे बढ़ने की कोशिश करें, जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए प्रयत्न और उपलब्धियों की नई ऊंचाइयों को छूगा। अगर आप कोई प्रयास करते हैं, आप डॉक्टर बन जाते हैं, वैज्ञानिक बन जाते हैं, तो आप बने, अच्छी बात है, आपकी फैमिली की लाइफ अच्छी कटेगी। लेकिन कहीं ना कहीं क्या है कि वो आप देश के लिए कर रहे हैं, यानी आप अगर कुछ करते हैं तो वो नाम किसका होगा, देश का। आज इसरो है, इसरो में लोग बाग वैज्ञानिक कुछ भी करते हैं, रॉकेट वॉकेट वगैरह वैज्ञानिक तरीके पर कुछ भी करते हैं, तो उसका क्या मतलब है कि क्या आप अकेले का नाम होगा कि भाई इस फलाना ठिकाना व्यक्ति ने इस चीज को कर दिया? नहीं, बल्कि देश का नाम होगा। तो बता रखा है कि आप लोगों को क्या करना है, व्यक्तिगत और सामूहिक। या तो आप डॉक्टर बन गए आप, तो क्या वो आप सामूहिक बने हैं कि चार लोगों ने पढ़ाई की, चार लोग एग्जाम देने गए? नहीं ना, क्या होगा, व्यक्तिगत तरीके पर। लेकिन अगर आपने कोई एक ऐसी कंपनी खड़ी कर दी जिससे लोगों का भला हो रहा है, हमारा देश उससे आगे बढ़ रहा है, वह कंपनी आपकी विदेशों तक जा रही है, तो वो क्या रहेगी, सामूहिक कंपनी। आप उसमें अकेले कामकाज वाले नहीं हैं। तो या तो व्यक्तिगत या फिर सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में आप उत्कर्ष करें। उत्कर्ष यानी बहुत अच्छे तरीके से कामकाज करें, बढ़ने का, आगे बढ़ने का प्रयत्न करें, जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए प्रयत्न और उपलब्धियों की नई ऊंचाइयों को छू लेगा, यानी राष्ट्र का नाम वर्ल्ड में पूरे में हो जाएगा। तो ये चीज आपका कर्तव्य बताया गया है कि निरंतर आगे की ओर बढ़ते रहें। इसमें ग्यारह नंबर देखिए, ग्यारह नंबर आपका छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा जोड़ा गया है ना। ये पहले नहीं था, पहले ओनली दस मूल कर्तव्य थे। छह से चौदह साल तक के बच्चों के जो बच्चे हैं उनके बीच, वो बच्चे उम्र के बीच अपने बच्चों को शिक्षा के अवसर उपलब्ध कराएं। ये बताया गया है कि माँ बाप जो हैं बच्चों को बोलें कि भाई पढ़ाई कितनी जरूरी है और उनको समझाएं, क्योंकि देखिए एक पैदा हुआ बच्चा उसको तो समझ होगी नहीं कि पढ़ाई जरूरी है कि स्वास्थ्य जरूरी है कि खाना जरूरी है कि क्या करना जरूरी है, उसको तो कुछ समझ होती नहीं है। धीरे धीरे माँ बाप से ही बच्चा सीखता है। तो ग्यारह नंबर में इसमें लिखा गया है कि माँ बाप जो है बच्चे को प्रोत्साहन करें, यानी बच्चे को पढ़ने लिखने पहुंचाएं। उसका अगर दिमाग सही से काम नहीं कर रहा है, उसको समझ नहीं पड़ रहा है, तो उसको आपको समझाना है बिठा के कि भाई पढ़ाई बच्चे को कितनी जरूरी है। तो ये बात ग्यारह नंबर में लिखी गई है कि बच्चे को जो है प्रोत्साहन करें। यह कर्तव्य आपका छियासीवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा इसमें जोड़ा गया है। किसमें? मूल कर्तव्य में। तो एग्जाम में एक क्वेश्चन आपका पूछा जाता है कि ऐसा जो कौन सा लाइन है पूरा, ऐसा जो कौन सा वाक्य है जो आपका डीपीएसपी, फंडामेंटल राइट्स और फंडामेंटल ड्यूटी तीनों में देखने को मिलेगा। तो भाई ये जो छः से चौदह साल की उम्र के बीच के बच्चों की शिक्षा है, ये आपको तीनों जगह देखने को मिलेगा कि अगर बच्चे को शिक्षा नहीं मिल रही है, अगर बच्चे को शिक्षा नहीं मिल रहा है तो उसके अभिभावक के तौर पर आप कोर्ट केस में, कोर्ट में उसके मूल अधिकारों के हनन के रूप में जा सकते हैं, है ना। इसके अलावा राज्य को यह राज्य को यह कर्तव्य है कि वो बच्चों को छः से चौदह साल के बच्चों को अच्छी शिक्षा दें, और इसके अलावा आपका कर्तव्य है कि आप अपने बच्चों को प्रोत्साहन करें कि भाई पढ़ने जाओ। तो ये तीनों जगह दिया हुआ है, एग्जाम में ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा मिलता है, इंपॉर्टेंट है। तो चलिए ये तो टॉपिक आपका हो गया, इक्यावन हो गया। अब बामन से देखेंगे हम लोग, राष्ट्रपति दिया हुआ है बामन से। तो चलिए अब देख लेंगे कल राष्ट्रपति के मिलते हैं राष्ट्रपति के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।